Good evening everyone, मैं Dr. Swati Sharma english Sutraa में आप सभी का स्वागत करती हूं। और आज मैं आप लोगों के लिए forms of poetry में लेकर आई हूं the ode, जो मैंने आप लोगों से कहा था कि अभी मैं आप लोगों को सभी टीचिंग एग्जाम्स में जो इम्पॉर्टेंट जो कॉमन चीज़ें हैं वो करवाऊंगी। तो मैं अब कल मैंने आपको elegy करवाया था, Ode है, और इसी में forms of poetry में सोनेट और सटायर भी करवाऊंगी। मैं इसके साथ आ, इस समय आप लोगों को मटेरियल के साथ इसमें क्वेश्चंस भी हैं, तो आप लोगों में से बहुत सारे लोगों का रिवीजन भी हो रहा होगा। और अगर आपको क्लासेस अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ एक बार बताइए तो सही कैसा लग रहा है, हमें भी जो है वो मोटिवेशन मिलता है कि हम इस चीज़ को कंटिन्यू रखें। मुझे पता है जिस दिन भी किसी भी एग्जाम की डेट आ जाएगी आप ही लोग इन्हीं क्लासेस को बार बार खूब सारे व्यूज़ देकर देखोगे, फिर भी आपको की तैयारी का तो है, तो बताइए तो सही लग कैसा रहा है, कम से कम हमें भी अच्छा लगेगा कि आप बताएंगे। तो ये है forms of poetry में आज Ode है। ये यूपीटीजीटी का जो लाइव पेड बैच है, जिसकी जानकारी आप english sutraa का ऐप डाउनलोड करके और seven eight nine five nine three seven double three eight पर कॉल करके पा सकते हैं। इसके अलावा ये TGT PGT, TGT grammar, D triple S B TGT PGT के बैचेस हैं। ये वीडियो बैचेस हैं जो जिनमें लाइव क्लासेस रिकॉर्ड होकर डल जाती हैं। इनमें भी सारा मटेरियल लाइव वाला है, सारा मटेरियल बुक फॉर्म में कोरियर के द्वारा आपके घर पर भेजा जाता है। सारी चीज़ आप लोगों को बिल्कुल वैसी ही मिलती है जैसे लाइव क्लास की, बस वो सारा मटेरियल एक साथ है। लाइव क्लास में रोज दो घंटा क्लासेस चलती है। तो चलिए अब चलते हैं आगे, और अब मैं आप लोगों को करवाऊंगी the ode. चलिए सबसे पहले मैं Ode के बारे में आप लोगों को बताऊं, थोड़ा सा बड़ा कर देती हूं उसको। Ode क्या है? Ode क्या होती है? एक लंबी पोयम होती है, लिरिक्स से बड़ी, सोनेट से बड़ी, एक लंबी पोयम होती है। हमेशा सीरियस सब्जेक्ट में होती है, एलिवेटेड इन स्टाइल, स्टाइल लिखने का बड़ा डिग्निफाइड होता है, elaborate in its stanza structure, और स्टेंजा स्ट्रक्चर्स जो होते हैं वो बड़े इलेबरेट होते हैं। ये एड्रेस के फॉर्म में होती है, यानी कि किसी को संबोधित करके हम Ode जो है वो बोलते हैं। आ, किसी व्यक्ति को, किसी चीज को संबोधित करके, Ode to Nightingale, bird को संबोधित करा, आ, और आ, जो है ode to the west wind, west wind को संबोधित करा, Ode to Virgil, Virgil को संबोधित करके लिखी। तो Ode जो है बेसिकली जो person who is not present, the person who is dead, और किसी एब्स्ट्रैक्ट चीज को संबोधित करके लिखी जाती है। Ode का जो ओरिजिन होता है that is of Greek origin. Ode कहां से आया है? ग्रीस से आया है। It is a serious, हमेशा Ode सीरियस होते हैं, and dignified poetic composition, generally in rhyme and longer than lyric. जो मैंने अभी आपको बताया था लिरिक से लंबे होते हैं। कई बार Ode में ये पूछा कि which of the following is not the distinctive feature of ode, तो you should be knowing कि भाई Ode जो है वो है क्या? तो किसी को संबोधित करते हुए, किसी चीज को, किसी बर्ड को, किसी एब्स्ट्रैक्ट आइडिया को, किसी ह्यूमन बीइंग को, एलिवेटेड, हमेशा डिग्निफाइड होते हैं, सी लंबे होते हैं, लिरिक्स से लंबे होते हैं और ये सीरियस सब्जेक्ट मैटर पे होते हैं। अब ओड के टाइप्स देख लेते हैं। The Pindaric ode. Pindaric ode is even more elaborate and sublime. बहुत इलेबरेट एंड सबलाइम ओड होते हैं and its stanzas are very artistically interwoven. बड़े मतलब वो बड़े जो है इसको ढंग से जो है वो बुन रखा होता है। पिंडारिक ओड्स जो लिखे जाते हैं वो पिंडार, जो कि ग्रीक पोएट थे पिंडार, उनके मॉडल पे लिखे जाते हैं। ये एक यूलॉजिकल ओड्स होते हैं, यानी कि तारीफ करने के लिए लिखे जाते हैं, यूलॉजिकल ओड्स होते हैं। Pindaric odes for choric, chorus जो है वो गाया करती थी। पिंडारिक ओड्स कौन गाते थे? Chorus, and design to be sung by a troupe of dancers in churches और पब्लिक हॉल्स। चर्च और पब्लिक हॉल्स में डांसर्स जो है इन्हें गाया करते थे, मतलब इनको ओड्स को प्रस्तुत किया करते। In structure was borrowed from the movements of the dancer. जो इसका स्ट्रक्चर है वो डांसर्स के मूवमेंट्स पे चलता है ना। पिंडारिक ओड के तीन पार्ट्स होते हैं। These parts were known as strophe, antistrophe and epode. चलिए आगे इनको समझते हैं। The first part of the stanza known as the strophe was chorally sung by the dancers as they move from the right to left. जब वो राइट से भाई वो चर्चेस में और पल्पिट पे गाते थे और जो सिंगर्स हैं जब गाते हुए वो राइट से लेफ्ट की ओर मिलते थे तो घूमते थे, तो दैट इज स्ट्रॉफ। उसके बाद the pulpit in a church और the dais in a hall on the counter turn from the left, और जब वो लेफ्ट से ऐसे करके टर्न लेते थे राइट की तरफ तो दैट इज एंटीस्ट्रॉफ। जो सेकंड स्टेंजा होता था, first stanza strophe, second stanza antistrophe. Finally the dancer stood in a circle, circle में खड़े हो जाते थे और उसे क्या कहा जाता था? That is known as epode. तो पिंडारिक ओड में इनके मूवमेंट से पता चलता था कि अब स्ट्रॉफ चल रहा है, अब एंटीस्ट्रॉफ चल रहा है, अब ईपोड चल रहा है। और इसमें ऐसा नहीं था कि एक ही बार ये आ सकता था, कितनी भी बार जो है ये strophe, antistrophe and epode आ सकते थे। इंग्लिश में पिंडारिक ओड्स का जो एग्जाम्पल है वो है थॉमस ग्रे का the progress of poesy and the bard. Each of these has three sequences of strophe, antistrophe and the epode. इनमें तीन बार strophe, antistrophe and epode को यूज करा गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आ, तीन बार स्ट्रॉफ, एंटीस्ट्रॉफ एंड ईपोड को यूज करा गया है। ये सबसे सक्सेसफुल पिंडारिक ओड्स हैं, स्ट्रक्चर्ड हैं, यूलॉजिकल ओड्स हैं, पिंडार के मॉडल पे लिखे जाते हैं, they are known as Pindaric ode. अब आते हैं हॉरेशियन ओड्स।
अनदर फॉर्म हॉरेशियन ओड्स जो है ये रोमन पोएट थे हॉरेस, उनके उस पर लिखे गए हैं। ये ओड्स जो हैं ग्रेट रोमन पोएट हॉरेस के, ये जो आ, ये जो ये सिंपल होते हैं, सिंपल आ, ये उतने कॉम्प्लेक्स नहीं होते जितने पिंडारिक ओड होते हैं। ये काम, मेडिटेटिव एंड रेस्ट्रेंड, और they are generally written in a repeated, ये रिपीटेड स्टेंजा फॉर्म में जो है वो लिखे जाते हैं। इसके बाद एक तीसरा होता है इंग्लिश ओड्स या काउलियन ओड्स जो होते हैं, जिनमें आ, जो इरेगुलर ओड्स होते हैं, पिंडार को ही करा गया है मगर स्ट्रॉफ, एंटीस्ट्रोफ और इपोड का नहीं है, उन्हें इरेगुलर ओड्स जो है कहा जाता है या काउलियन ओड्स जो है वो कहा जाता है। इंग्लिश ओड्स या इरेगुलर ओड्स या काउलियन ओड्स जो है वो कहा जाता है, जो आ, सीधा किसी उसको फॉर्म को फॉलो नहीं करते हैं, तो वो जो है that is जो इरेगुलर ओड्स। तो ओड्स के बारे में एक बार एक शॉर्ट, एक फटाफट एक क्विक रिवीजन जो है वो लेते हैं और फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो मैं बस आप लोगों को एक क्विक रिवीजन जो है वो देना चाह रही हूँ। एक मिनट में अपनी जरा एक बुक जो है वो एम एच अब्राम्स वाली जो है वो ढूंढ दे रही थी, जिससे कि मैं आप लोगों को ओड के बारे में एक क्विक रिवीजन जो है वो दे दूं। तो चलिए अब एक क्विक रिवीजन ओड का देते हैं और आगे बढ़ते हैं। देखिए शॉर्ट में इसको बताती हूं। ओड सबसे पहले इसकी characteristics, long poem, subject matter कैसा, serious, subject matter serious, longer than lyric, regular ode और पिंडारिक ओड्स। पिंडारिक ओड्स को ही regular odes, strophe, antistrophe and epode. ये किसके मूवमेंट होते हैं? कोरस के मूवमेंट होते हैं। ये मूवमेंट्स किसके हैं? कोरस के जो है ये मूवमेंट होते हैं। और इसके बाद अगर हम बात बढ़ते हैं आ, जो है ये पिंडारिक ओड कैसे होते हैं? एंकोमियस्टिक ओड्स होते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं होरेशियन ओड्स की। होरेशियन ओड्स की क्या खूबी है? Horatian odes काम, मेडिटेटिव। किसके नाम पर है? ये नाम पर होते हैं किसके? हॉरेस, रोमन पोएट हॉरेस के नाम पर है। और इसका जो है, इसका एग्जाम्पल है होरेशियन ओड का, an Horatian Ode upon Cromwell's return from Ireland. ये जो है, और कीट्स का ओड टू ऑटम, कीट्स का ओड टू ऑटम जो है ये होरेशियन ओड है। जैसे कि अभी आपको मैंने बताया प्रोग्रेस ऑफ पोइजी जो है वो पिंडारिक ओड है, ओड टू ऑटम जो है वो होरेशियन ओड है। तो यहाँ पर ये एक मैंने शॉर्ट में जो है ये आप लोगों को ओड के बारे में बताया। अब इसमें किस किस ने कौन कौन से ओड लिखे हैं ये भी हमने ले रखे हैं। Name of the poet Robert Herrick ने लिखा है an ode for Ben Jonson. Abraham Cowley का है ode to on solitude. Ben Jonson ने लिखा है on ode to himself an ode. John Donne ने hail Bishop Valentine a hymn to God the Father. Milton ने लिखा है ode on the nativity of Christ. Marvell upon an Horatian ode upon Cromwell's return from Ireland, ये पूरा नाम है an Horatian ode upon Cromwell's return from Ireland है। Dryden Alexander's Feast and Killinggrew. Thomas Gray hymn to adversity, the Bard the progress of poesy, ये दोनों के दोनों जो है वो पिंडारिक ओड्स हैं। Collins ode to evening, ode on the superstitions of Highlands of Scotland. Edward Young ocean and ode. Campbell ode to winter. Wordsworth ode to duty, ode on intimations of immortality, जो कि एक इरेगुलर पिंडारिक ओड है। Coleridge dejection and ode. Shelley ode to the west wind, to a skylark, to the moon, to night, to Jane. Keats ode to nightingale, to autumn, जो मैंने अभी बताया ये आपका होरेशियन ओड है। On a Grecian urn, to Psyche, on melancholy, to the poet. आज जो मैं पढ़ा रही हूँ, कल जब आपको यही चीजें एग्जाम में मिलेंगी तो आपको बहुत खुशी होगी, पढ़ लीजिए इसलिए। Bion ode to Napoleon Bonaparte, to Thomas Moore. Tennyson to Virgil, ode on the death of the Duke of Wellington. ये सारे ओड्स जो हैं जिन्होंने मेन राइटर्स ने लिखे हैं वो हमने लिए हैं। चलिए अब क्वेश्चंस करते हैं। What is the most distinctive feature of an ode? Most distinctive है तो सारे ही, लेकिन सबसे डिस्टिंक्टिव फीचर क्या है? It is longer than a lyric, it is in the form of an address, it is written in a rhyming verse form, its subject is historical. इसका जो मोस्ट डिस्टिंक्टिव फीचर है, ये बाकी के भी है, मोस्ट डिस्टिंक्टिव जो इसको औरों से अलग करता है, that is it is in the form of an address, किसी को संबोधित करके लिखा जाता है। तो इसका आंसर है बी।
Who is the most important writer of Pindaric odes in English? Pindaric odes का कौन सा राइटर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है? अभी मैंने आपको इसमें बताया था जिन्होंने, अ, प्रोग्रेस ऑफ पोइजी, अ, जो है ये लिखा है, द बार्ड लिखा है, और, और वो है that is Keats, Shelley, Gray, Dryden, that is Thomas Gray. ठीक है जी, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। Now the next one is, uh, who is the poet who has written an ode to himself? Cowley, John Donne, Ben Jonson, Robert Herrick. तो जिन्होंने खुद को ही ओड लिखा है दैट इज बेन जॉनसन। अगर आप लोग पढ़ के साथ साथ जवाब दे पा रहे हैं तो वो आपने इस वाकई में पढ़ा है, very good. Who has written an ode to the nativity of Christ? Ode to the nativity or on the nativity of Christ, Milton, Dryden, Cowley, Spenser. ये है, सबको ही पता है, that was John Milton. What are the strophe, antistrophe and epode in a Pindaric ode? They are the beginning, middle and end of the Pindaric ode. They are the three stages of movement of the singers in Pindaric ode. They are the three concluding couplets in the Pindaric ode. They are the names of the singers who sing the ode in the church. ये थ्री स्टेजेस हैं जिसमें कोरस जो है वो मूव करती है। तो ये इसका आंसर है that's B. They are the three stages of movements of the singers in the Pindaric ode. How many times the series of strophe, antistrophe and epode are repeated in Gray's Pindaric Ode? The Bard and Progress of Poesy में कितनी बार रिपीट हुआ है? Once, six times, three times, nine times. ये मैंने अभी पढ़ाते हुए बताया भी था, that is three times, तीन बार जो है वो रिपीट हुआ है। Who is the, uh, author of Alexander's Feast? Alexander Feast ode किसने लिखा है? Marvell, Thomas Campbell, Pope, Dryden. तो it is none other than John Dryden. Who celebrated Cromwell's return from Ireland through an ode? An Horatian ode upon Cromwell's return from Ireland. ये किसने लिखा है? Ben Jonson, Milton, Marvell, Robert Herrick. That was written by Andrew Marvell. Our birth is but a sleep and forgetting, in which ode does this famous line occur? ये बहुत ही खूबसूरत सा ओड है विलियम वर्ड्सवर्थ का, और विलियम वर्ड्सवर्थ ने दो ओड लिखे हैं, एक ओड टू ड्यूटी, एक ode on the intimation of immortality. तो ये है our birth is but a sleep and forgetting. तो ये लाइंस किसकी है? Wordsworth immortality ode.
Thou wast not born for death, immortal bird. Which bird is referred to in this ode? Skylark, cuckoo, nightingale, pigeon. ये इसमें nightingale को कहा गया, ode to nightingale, that is the nightingale. We look before and after and pine for what is not, in which ode to these lines. बहुत ही खूबसूरत लाइंस है, शैले की लाइंस हैं कि हम प्रेजेंट फ्यूचर में देखते हैं, पास्ट में देखते हैं, जो अब प्रेजेंट है उसको एंजॉय नहीं करते हैं, तो ये जो है, और जो नहीं है उस पर दुख मनाते हैं। तो Keats ode to a nightingale, Shelley's stanzas written in a dejection, Shelley's to a skylark, Gray's hymn to adversity, that is Shelley's to a skylark. Who has written an ode to Virgil? Byron, Tennyson, Wordsworth, Milton. तो ये लिखा है टेनिसन ने, Ode to Virgil. Virgil को श्रद्धांजलि जो है वो दी गई है। सो, ये थे हमारे आज का जो टॉपिक, बहुत ही छोटा सा टॉपिक था, बहुत ही प-, कम समय में मैंने <laughs> इसको कवर करवा दिया, सिर्फ 16 मिनट में, अ, 16 मिनट, अ, उनतीस सेकेंड्स हो गए हैं, बहुत जल्दी जो है ये हो गया है। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे, मिलते हैं कल, बाय बाय।